हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम Medival History में शाहजहां के इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। यह हमारा Medival History से संबंधित बीसवां टॉपिक है। आप इससे पहले के टॉपिक हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं सेशन की ओर। मुगल साम्राज्य का समयकाल 1526 से अठारह ईस्वी के मध्य में था। मुगल साम्राज्य में शाहजहां का समयकाल 1627 से सोलह ईस्वी के मध्य में था। आज हम शाहजहां के प्रारंभिक जीवन, उसके विजय अभियान, शाहजहां के काल में प्रमुख विद्रोह, उसके द्वारा किए गए निर्माण कार्य, शाहजहां कालीन कला व साहित्य, उत्तराधिकारी युद्ध और शाहजहां से संबंधित अन्य तथ्य को कवर करेंगे। सबसे पहले हम शाहजहां के प्रारंभिक जीवन को देखेंगे। शाहजहां का जन्म पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में पाकिस्तान के लाहौर में हुआ था। शाहजहां की माता का नाम जगत गोसाई था, जो कि जोधपुर के राजा उदय सिंह की पुत्री थी और उसके पिता का नाम जहांगीर था। शाहजहां की बचपन का नाम खुर्रम था। शाहजहां ने 1623 ईस्वी में अपने पिता जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था। शाहजहां का शासनकाल 1628 से सोलह ईस्वी के मध्य में था। शाहजहां का जन्म पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में लाहौर में हुआ था। इसकी माता का नाम जगत गोसाई और पिता का नाम जहांगीर था। शाहजहां की बचपन का नाम खुर्रम था। शाहजहां का राज्याभिषेक 1628 ईस्वी में आगरा में हुआ था। मुमताज महल के पिता आसिफ खां की सहायता से शाहजहां ने गद्दी प्राप्त की थी। मुमताज महल कौन थी? शाहजहां की पत्नी। मुमताज महल के पिता आसिफ खां की सहायता से शाहजहां ने गद्दी प्राप्त की थी। आगे चलकर शाहजहां ने अपना वजीर आसिफ खां को नियुक्त किया था। शाहजहां शमसुद्दीन मोहम्मद साहब किरण ए सानी की उपाधि के साथ सिंहासन पर बैठा था। जहांगीर ने मेवाड़ अभियान पर अपने पुत्र खुर्रम को भेजा था। जब जहांगीर का समयकाल चल रहा था तो उसने मेवाड़ अभियान पर अपने पुत्र खुर्रम अर्थात शाहजहां को भेजा था। उस समय मेवाड़ के शासक राजा अमर सिंह थे। खुर्रम ने राजा अमर सिंह के साथ संधि कर ली। इसके बाद जहांगीर ने खुर्रम को शाह की उपाधि प्रदान की थी। जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि अहमदनगर को जीतने के बाद प्रदान की थी। यह फैक्ट आपको याद रखना है। जहांगीर की शादी मुमताज महल से 1611-12 ईस्वी में हुई थी। मुमताज महल का वास्तविक नाम आरिजुमंद बानो बेगम था और यह आसिफ खां की पुत्री थी। आसिफ खां कौन था? आसिफ खां नूरजहां का भाई था।
शाहजहां ने मुमताज महल को मलिका ए जानी की उपाधि से भी सम्मानित किया था। मुमताज महल की मृत्यु 1631 ईस्वी में प्रसव पीड़ा के कारण बुरहानपुर में हो गई थी। मुमताज महल की कुल चौदह संतानों में से सात संतानें ही जीवित रही थीं। इन सात संतानों के नाम हैं दारा शिकोह, जहाँ आरा, औरंगजेब, रोशन आरा, मुराद, शाहजहां और गोहा आरा। गोहा आरा को जन्म देते समय बुरहानपुर में मुमताज महल की मृत्यु हो गई थी। अब हम शाहजहां के द्वारा जो जो विजय अभियान किए गए उसको देखेंगे। सबसे पहले हम अहमदनगर विजय को देखेंगे। शाहजहां ने अहमदनगर को 1632 ईस्वी में जीता था। शाहजहां ने अहमदनगर के सुल्तान हुसैन शाह को हराकर ग्वालियर के किले में कैद कर दिया था। शाहजहां ने अहमदनगर को कब जीता था? 1632 ईस्वी ने। शाहजहां ने गोलकुंडा व बीजापुर विजय भी की थी। शाहजहां ने गोलकुंडा और बीजापुर से 1636 ईस्वी में संधि कर ली। गोलकुंडा की उस समय कुतुब शाह का शासन था और बीजापुर में उस समय आदिल शाह प्रथम का शासन हुआ करता था। शाहजहां ने गोलकुंडा और बीजापुर से कब संधि की? सोलह ईस्वी में। शाहजहां को कोहिनूर हीरा मीर जुमला से प्राप्त हुआ था। मीर जुमला का वास्तविक नाम मोहम्मद हसन था और मीर जुमला को शाहजहां ने दक्षिणी सूबे का प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। शाहजहां को कोहिनूर हीरा किससे प्राप्त हुआ था? मीर जुमला से। शाहजहां ने पुर्तगालियों का दमन भी किया था। पुर्तगालियों के बढ़ते प्रभाव को समाप्त करने के उद्देश्य से शाहजहां ने 1632 ईस्वी में उनके महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र हुगली पर अधिकार कर लिया। शाहजहां के समय में दक्कन और गुजरात में भीषण अकाल भी पड़ा था, जिसकी भयंकरता का उल्लेख अंग्रेजी व्यापारी पीटर मुंडी ने किया था। शाहजहां के शासनकाल में ही सिख पंथ के छठे गुरु हरिगोविंद सिंह से मुगलों का संघर्ष हुआ था, जिसमें सिखों की हार हुई। शाहजहां का किस सिख गुरु के साथ संघर्ष हुआ था? सिखों के छठवें गुरु हरिगोविंद के साथ। अब हम शाहजहां के काल में कौन कौन से महत्वपूर्ण विद्रोह हुए उनको देख लेते हैं। शाहजहां के काल में 1628 ईस्वी में बुंदेलखंड का विद्रोह होता है। शाहजहां के काल में 1628 ईस्वी में ओरछा के शासक जुअर सिंह बुंदेला ने बुंदेलखंड में विद्रोह कर दिया, किंतु सम्राट ने इसे दबा दिया। शाहजहां ने क्षतिपूर्ति के रूप में भारी रकम वसूल की और जुहा जुझार सिंह को दक्षिण में मनसबदार बनाकर भेज दिया। पाँच वर्ष पश्चात उसने पुनः विद्रोह किया, किंतु वह भी असफल रहा। फिर वह गोंडवाना भाग गया, जहां उसका वध कर दिया गया। इसके अलावा सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में चंपत राव नामक सरदार का विद्रोह भी हुआ था, जिसको शाहजहां ने दबा दिया। इसके अलावा शाहजहां के काल में खान जहां लोधी का विद्रोह होता है।
पीर खां उर्फ खानी जहां लोदी एक अफगान सरदार था। इसे शाहजहां के समय में मालवा की सूबेदारी मिली थी। सोलह सौ उनतीस ईस्वी में मुगल दरबार में सम्मान न मिलने के कारण अपने को असुरक्षित महसूस कर खानी जहां अहमदनगर के शासक मुर्तजा निजाम शाह के दरबार में पहुंचा। निजाम शाह ने उसे वीर की जागीरदारी इस शर्त पर प्रदान की कि वह मुगलों के कब्जे से अहमदनगर के क्षेत्र को वापस कर दे। सोलह सौ उनतीस ईस्वी में शाहजहां के दक्षिण पहुंच जाने पर खानी जहां को दक्षिण में कोई सफलता न मिल सकी, अतः निराश होकर उसे उत्तर पश्चिम की ओर भागना पड़ा। अंत में बांदा जिले में सिहोदा नामक स्थान पर महोदो सिंह इसकी हत्या कर दिया जाता है, इसकी हत्या कर देता है। इस तरह सोलह सौ इकतीस ईस्वी में खानी जहां का विद्रोह समाप्त हो जाता है। अब हम शाहजहां ने क्या क्या निर्माण कार्य किए उसको देखेंगे। शाहजहां ने सबसे महत्वपूर्ण ताजमहल का निर्माण करवाया था। ताजमहल का निर्माण सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में शुरू हुआ था। यह शाहजहां की पत्नी मुमताज महल की याद में बनवाया गया था। ताजमहल को बनवाने में कुल बाईस वर्षों का समय लगा था। इसके मुख्य वास्तुकार या डिजाइन करने वाले उस्ताद ईसा खां थे। ताजमहल के मुख्य वास्तुकार कौन थे? उस्ताद ईसा खां। ताजमहल के मुख्य निर्माता उस्ताद अहमद लाहौरी थे और ताजमहल में जो संगमरमर उपयोग किया गया था वह राजस्थान की मकराना से मंगवाया गया था। इसके अलावा शाहजहां ने मयूर सिंहासन का भी निर्माण किया था। विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां ने मयूर सिंहासन में लगवाया था। मयूर सिंहासन या तख्त ए ताउस का मुख्य कलाकार बे बादल खां था। मयूर सिंहासन या तख्त ए ताउस का मुख्य कलाकार कौन था? बे बादल खां। यह सिंहासन सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में फारसी आक्रमणकारी नादिर शाह ले गया था और इस समय मुगल वंश पर मोहम्मद शाह रंगीला का शासन था। इसके अलावा शाहजहां ने यमुना नदी के तट पर शाहजहानाबाद की स्थापना की। शाहजहां ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली के शाहजहानाबाद नामक स्थान पर स्थानांतरित की थी। शाहजहानाबाद की स्थापना किसने की? शाहजहां ने। शाहजहां ने दिल्ली की जामा मस्जिद का भी निर्माण करवाया था। इसने लाहौर के शालीमार बाग को भी पूर्ण करवाया। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने करवाया था। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने। इसके अलावा शाहजहां ने दिल्ली के लाल किला को बनवाया, जहां हीरा महल, लाल मस्जिद और रंग महल स्थित है। इसके अलावा शाहजहां ने उत्तर प्रदेश की आगरा में दीवानी खास और दीवान ए आम का निर्माण करवाया। इसके अलावा शाहजहां ने उत्तर प्रदेश की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया। आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां ने, जो कि पूर्णतः संगमरमर से निर्मित की गई थी।
इसके अलावा पाकिस्तान की लाहौर की शीश महल का निर्माण भी शाहजहां ने करवाया था। यह सभी आपको याद रखना है। अब हम शाहजहां के काल में कला व साहित्य को देख लेते हैं। अब्दुल हमीद लाहौरी ने शाहजहां के शासनकाल के 20 वर्षों का इतिहास पादशाहनामा में लिखा है। अब्दुल हमीद लाहौरी ने किस ग्रंथ की रचना की थी? पादशाहनामा ग्रंथ की। इस समय के प्रमुख चित्रकार मोहम्मद फ़कीर व मीर कासिम थे। शाहजहां के काल के प्रमुख चित्रकार कौन थे? मोहम्मद फ़कीर व मीर कासिम। शाहजहां ने गुड़ समुंदर की उपाधि लाल खां को दी थी। शाहजहां ने जगन्नाथ को कविराज की उपाधि दी थी। शाहजहां ने जगन्नाथ को क्या उपाधि दी थी? महाकविराज की। और इतिहासकार ए एल श्रीवास्तव ने शाहजहां के काल को स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा था। स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल किसके काल को कहा जाता है? शाहजहां के काल को। शाहजहां के दरबार में बंशीधर मिश्र और हरिनारायण मिश्र नाम की दो संस्कृत कवि भी रहते थे। शाहजहां के काल में राजकवि कलीम था। शाहजहां ने महावत खां को खान खां की उपाधि प्रदान की थी। महावत खां को शाहजहां ने कौन सी उपाधि प्रदान की? खान खाना की। यूरोपीय यात्री पीटर मुंडी इसी के काल में भारत आया था और इसी के काल में इटली से निकोला मनुक्की भारत आया था। शाहजहां के काल में पीटर मुंडी और निकोलो मनुक्की भारत आया था। अब हम शाहजहां के काल में उत्तराधिकारी युद्ध को देख लेते हैं। सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में शाहजहां के बीमार पड़ने के बाद शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी का युद्ध शुरू होता है। सबसे पहले बहादुरपुर का युद्ध सोलह सौ अंठावन ईस्वी में होता है। यह युद्ध दारा शिकोह और शाहजुआ के बीच हुआ था, जिसमें दारा शिकोह जीत जाता है। इसके बाद धर्मात का युद्ध होता है, जो कि सोलह सौ अंठावन ईस्वी में हुआ था। यह युद्ध दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ था, जिसमें औरंगजेब जीत जाता है। इसके बाद खजुआ का युद्ध हुआ, जो कि सोलह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था। यह युद्ध औरंगजेब और शाह शुजा के बीच हुआ, जिसमें औरंगजेब विजय होता है। और अंतिम युद्ध होता है देवराई का युद्ध। देवराई का युद्ध दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ था, जिसमें औरंगजेब जीत जाता है। और देवरियाई का युद्ध उत्तराधिकारी के लिए अंतिम युद्ध था। यह सभी आपको याद रखना है। दारा शिकोह के बारे में एक बार हम थोड़ा देख लेते हैं। दारा शिकोह ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद सर ए अकबरी नाम से करवाया था। सर ए अकबरी का अर्थ होता है रहस्यों का रहस्य। दारा शिकोह ने भगवद गीता, योग वशिष्ठ, उपनिषद, रामायण का फारसी में अनुवाद करवाया था। हिंदी धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम दारा शिकोह ही था। दारा शिकोह कादरी सिलसिले के मोहम्मद साहब का शिष्य था। दारा शिकोह किसका शिष्य था? कादरी सिलसिले के मोहम्मद साहब का।
दारा शिकोह को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि शाहजहां के द्वारा प्रदान की गई थी। दारा शिकोह को लघु अकबर लेनपुर ने कहा था। दारा शिकोह को लघु अकबर किसने कहा था? इतिहासकार लेनपुर ने। और शाहजहां ने अपना उत्तराधिकारी दारा शिकोह को ही नियुक्त किया था, लेकिन औरंगजेब उसको हराकर राज्य हथिया लेता है। अब शाहजहां की मृत्यु कैसे हुई? शाहजहां को उसके पुत्र औरंगजेब ने सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में कैद करवा दिया। शाहजहां की मौत अपने कैद के आठवें वर्ष सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हो गई थी। इनकी सेवा कैद में इनकी पुत्री जहां आरा ने की थी। कैद कैद के समय शाहजहां की सेवा किसने की थी? जहां आरा ने, जो कि उनकी पुत्री थी। और शाहजहां का मकबरा उत्तर प्रदेश की आगरा में ताजमहल में स्थित है। अब हम शाहजहां से संबंधित कुछ अन्य तथ्य को पढ़ लेते हैं। मुगल शासक शाहजहां को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता था। निर्माताओं का राजकुमार किसे कहा जाता था? शाहजहां को। शाहजहां के शासनकाल में ढक्कन का सबसे अधिक समय तक सूबेदार औरंगजेब रहा था। मासिक अनुपात के आधार पर वेतन देने की व्यवस्था सम्राट शाहजहां ने प्रारंभ की थी। मुगल बादशाह शाहजहां ने रुपया और दाम की मध्य आना सिक्के का भी प्रचलन किया था। शाहजहां ने बादशाह की तस्वीर पर पगड़ी पहनने पर रोक लगा दी। इसके अलावा शाहजहां ने हिंदुओं को मुसलमान गुलाम रखने पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। शाहजहां के काल में राजकवि ने गंगा लहरी व रस गंगाधर पुस्तक की रचना भी की थी। शाहजहां के काल में राजकवि ने कौन सी पुस्तक की रचना की? गंगा लहरी और रस गंगाधर पुस्तक की। जो चिंतामणि, कविराज और सुंदरदास थे, यह शाहजहां के समकालीन थे। वह मुगल बादशाह शाहजहां हैं जिन्होंने हिंदुओं को मुसलमान बनाने के लिए एक पृथक विभाग की स्थापना की थी। मुगल बादशाह शाहजहां ने 1636 ईस्वी में बलवंत द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा और जमीनी दास प्रथा को समाप्त कर दिया। यह सभी फैक्ट आपको शाहजहां के बारे में याद रखना है। Thanks for watching. दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारे इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ को हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।